sawan का महीना शुरू हो गया है। इस महीने की शुरुआत होते ही चारों ओर हरियाली छा जाती है और झमाझम बारिश होने लगती है। sawan का महीना प्रत्येक व्यक्ति के लिए महत्वपूर्ण तो होता ही है, लेकिन हिंदू धर्म में इस महीने का विशेष महत्व होता है। ये पूरा महीना भगवान शिव की भक्ति में लीन होने का महीना होता है। sawan का महीना पूरी तरह से भगवान शिव को समर्पित होता है, क्योंकि ये महीना भगवान शिव का प्रिय माना गया है। इस महीने में जितने सोमवार होते हैं उसमें महिलाएं और लड़कियां शिव जी को प्रसन्न करने के लिए सोमवार के व्रत करती हैं, लेकिन उनके मन में व्रत से संबंधित कुछ प्रश्न होते हैं, जैसे कि व्रत में क्या खाएं और क्या ना खाएं। चलिए सबसे पहले आपको बताते हैं कि sawan के व्रत में क्या खाना चाहिए। आप सोमवार के व्रत के दिन शाम को दूध या दूध से बना कोई भी खाद्य पदार्थ जैसे दही और समा के चावल की खीर खा सकते हैं। आप फल का सेवन कर सकते हैं, साबूदाने की खीर भी खा सकते हैं और साबूदाने की खिचड़ी खा सकते हैं। आप सोमवार के व्रत में सिंघाड़े और कुट्टू का आटा भी खा सकते हैं। sawan के व्रत में ना खाएं ये चीज़ें। सोमवार के व्रत में नमक, अनाज, मसालेदार सब्जी, उड़द दाल, बैगन, परवल की सब्जी, सरसों का साग, कटहल, काला तिल और बेसन से बनी चीज़ों से परहेज़ करना चाहिए। लेकिन हाँ, सोमवार के व्रत में चाय पीने से कोई मनाही नहीं होती। लेकिन लोगों का ये मानना होता है कि किसी भी व्रत में चाय पीने से परहेज़ करना चाहिए, क्योंकि खाली पेट चाय पीने से गैस और पेट में जलन जैसी समस्याएं बढ़ जाती हैं। आप सोमवार के व्रत में जूस पी सकती हैं, बस ये ध्यान रखिए कि जूस में नमक ना मिला हो। आज के हमारे इस वीडियो में बस इतना ही। इसी तरह की खबरों को और जानने के लिए देखते रहिए saugandh tv.
आप देख रहे हैं saugandh tv, सौगंध वतन की।